Hello good evening everyone, मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा ENGLISH SUTRAA में आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज मैं आप लोगों के लिए भैया मैंने एक सीरीज़ चलाई है, पाथ टू विक्ट्री सीरीज़। ये मेरी किताब का नाम है और मैंने इसमें एक नई चीज़ जोड़ी है। हालांकि वो मेरा आ, काम नहीं था, मतलब कि मैंने कभी ये काम करा नहीं, मगर इसमें मैंने पेडागॉजी के क्वेश्चंस भी अब जोड़ने शुरू करे हैं। जैसे आज मैं आप लोगों के लिए history of english literature के साथ ग्रामर के क्वेश्चंस लाई हूँ, अब मेरी बुक के ही हैं वो। और तीसरी चीज़ लाई हूँ blooms taxonomy. Blooms taxonomy के पेडागॉजी के क्वेश्चंस भी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। मेरा पहला प्रयास था जो पार्ट वन मैंने करवाया था, उसमें मैंने एनईपी के बारे में बताया था। आज blooms taxonomy के बारे में बताऊंगी। तो उसमें मैंने history of English literature with NEP बताया था। आज history of English literature grammar plus Bloom's taxonomy. तो भैया ऐसा है कि हम कुछ लोगों को शौक होता है नई नई चीज़ें करने का, भगवान जाने वो उसमें अच्छे होते हैं या नहीं होते हैं, मगर शौक ज़रूर होता है। उनमें से एक मैं भी हूँ। तो मैंने भी एक कोशिश करी है। ये तो मुझे पता है कि मैं ग्रामर लिटरेचर अच्छे से पढ़ा लेती हूँ, अब इसमें भी तीसरी चीज़ में भी कोशिश कर रही हूँ। देखो भाई, मैं उसमें इसलिए कर रही हूँ क्योंकि पेडागॉजी आजकल हर चीज़ में आती है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी अगर स्टूडेंट्स को एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाए तो वो भी अच्छा रहता है। तो मैंने चलो कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि डी ट्रिपल एस भी पढ़ाती हूँ, यू के एल टी पढ़ाती हूँ, तो इसके साथ ही जो है भाई आप लोगों को ये चीज़ें भी बता। तो पहले आप देखो, ये सुंदर सा जो कवर पेज है, ये मेरी किताब का कवर पेज है, history of English literature grammar है। इसके साथ डी ट्रिपल एस बी का भाई थोड़ा सा ऐड कर लो। डी ट्रिपल एस बी का बैच जो है हमारा चल रहा है, लाइव बैच है, वीडियो बैच है, सिर्फ लिटरेचर का बैच है। और ये जो बैचेस हैं ये आपको इनमें नोट्स आपके घर पर मिलते हैं जब आप बैच खरीदते हैं, अलग से नोट्स नहीं है भाई। और जो है मतलब नोट्स सिर्फ बिना बैच के नोट्स नहीं मिलते हैं, ठीक है, कंडीशन होती है, मेरे नोट्स चाहिए तो मुझे भी झेलो, ठीक है जी। तो अब ये भाई जिनको सिर्फ नोट्स चाहिए उनको तो झेलना ही हो गई ना, उनके लिए बात। आपको करना क्या है, आपको सिर्फ अगर आके देखना भी है कि इस पे चैनल पे क्या, मतलब इस ऐप पे क्या क्या है, जस्ट डाउनलोड द ऐप. ये एपी के लिंक इसमें नीचे दे रखा है, just download the app, link पे जो स्टोर है उस पर जाके आप देख सकते हैं कि क्या क्या हम करवा रहे हैं, क्या चीज़ें हैं। तो ये डी ट्रिपल एस बी का बैच है। इसके बाद हमारा एक यू के एल टी का बैच है, इसमें नोट्स जो हैं वो पीडीएफ फॉर्म में मिलते हैं। ये हमारा लाइव प्लस जो है लाइव और वीडियो बैच है। जो मटेरियल ऑलरेडी है that is in the form of videos, और जो नहीं है उसकी लाइव क्लासेस चलती हैं। तो ये भी एक बैच है यू के एल टी का, ये आपका सब्जेक्ट कंसर्न का है, ठीक है जी। चलो अब हम लोग क्वेश्चंस जो हैं वो शुरू करते हैं। पहला है, आप लोग क्वेश्चन को देखिएगा, मैं ज़रा अपना पेन हाथ में ले लूँ फिर आप लोगों को बताना शुरू करूंगी। सबसे पहला क्वेश्चन है, who is the writer of the anatomy of melancholy.
Thomas Browne, Robert Burton, Izaak Walton, Thomas Fuller. Anatomy of Melancholy यानी कि जो ये वर्क है द अनाटमी ऑफ मेलंकली, कौन है जी इसके? तो भाई आप लोगों को पता होगा और इसने आपने जवाब दे भी दिया होगा, दैट इज रॉबर्ट बर्टन जो है एनाटमी ऑफ मेलंकली के जो है वो इसके राइटर है। ये आया था 1621 का ये वर्क है, that is a work of, मतलब ये 1621 में आया था। और इसके अलावा मैं आपको बताऊं <clears throat> इसमें उन्होंने क्या क्या बताया है। उन्होंने डिफाइंड मेलंकली, इसमें उन्होंने मेलंकली को डिफाइन करा है, उसके कॉजेज बताए हैं और सेकंड पार्ट में उसके जो है क्योर बताया है। फर्स्ट पार्ट में उन्होंने मेलंकली डिफाइन करी है और सेकंड पार्ट में उसके क्योर जो है वो उन्होंने बताए हैं, that is Robert Burton. Who, which of John Bunyan's work is a biography? Pilgrim's Progress, The Life and Death of Mr. Badman, Grace Abounding, The Holy War. तो इनमें से जो जॉन बनियन की ऑटोबायोग्राफी है, दैट्स अ बायोग्राफी, वो ऑटो ऑटोबायोग्राफी है, that is Grace Abounding. Actually Grace Abounding is an autobiography, not biography, it's an autobiography because it is written by John Bunyan. ये एक ऑटोबायोग्राफी है, ग्रेस अबाउंडिंग एक ऑटोबायोग्राफी है और ये स्पिरिचुअल जर्नी है जॉन बनियन की। It's a spiritual journey of John Bunyan. Milton's Comus is written in the form of, आपको पता होगा कि मिल्टन ने एक मास्क uh, लिखा है, दो मास्क लिखे हैं, आर्केड्स एंड कॉमर्स। तो ये कॉमर्स जो है बेसिकली इसकी जो थीम थी वो चेस्टिटी थी। एक लड़की है जिसका नाम है लेडी और उसके दो भाई हैं और उसको कॉमर्स जो है उसको परसुएड करता है एक मैजिकल ड्रिंक पीने के लिए, बट she जो है परसीवर्ड जो है, लेकिन वो उस लेती नहीं है, उसके उसके टेम्पटेशंस में नहीं आती है। तो चेस्टिटी इसकी थीम है। ये अर्ल ऑफ ब्रिज वाटर के सम्मान में लिखा गया था और कॉमर्स का जो फॉर्म है दैट इज मास्क, मास्क इसका फॉर्म है, that is a masque. Comus is the god of, Comus के फादर बैकस और मदर सरसी है और कॉमर्स को दिखाया गया है revelry, is a god of revelry. The subject of Milton's Comus is, theme जो है वो उसकी क्या है, that is chastity, that is chastity. Chastity जो है वो इसकी थीम है। When was the English throne restored to Charles second? आप लोगों को पता होगा कि 1603 uh, में uh, जब चार्ल्स uh, फर्स्ट को की मृत्यु हुई तो चार्ल्स फर्स्ट 1649, उसके बाद जो है कॉमनवेल्थ का था। चार्ल्स सेकंड गद्दी पर दोबारा आए 1660 में, मतलब ओलिवर क्रॉमवेल के बाद एक साल उनके बेटे ने राज किया, उसके बाद जनता ने कहा कि बस हाथ जुड़वा लो, अब राजा को वापस लाओ। चार्ल्स सेकंड अपने एग्जाइल से वापस आए, उनको जो मोनार्की रिस्टोर हुई, उस restoration period that was 1660, restoration period was 1660। Who is famous for keeping a diary which when deciphered and published at once become a document of great interest? Samuel Butler, Samuel Johnson, Samuel Pepys या जॉन ड्राइडन। तो आप लोगों ने डायरी, डायरी जो है इसके बारे में मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले मैं आपको सैमुअल पेपीज के ये जो वर्क है, पहले आपको बताऊं कि 1660 से 69 तक उन्होंने डायरी जो है वो लिखी, यानी कि 10 साल तक। इसमें वो लिखते क्या थे, अपने रोज़मर्रा के जो आ, काम थे, रोज़मर्रा की जो एंट्रीज थी वो लिखा करते थे। और इसमें उन्होंने बेसिकली एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन है ऑन जो है रेस्टोरेशन, और इसको नाइनटीन सेंचुरी में इसको डिसाइफर किया गया था। तो 10 साल तक उन्होंने अपने जनरल जो है वो लिखे थे। डायरी जो होती है वो डायरी या जर्नल्स जो होते हैं, डायरी जो होती है वो एक पर्सनल जो है वो फॉर्म ऑफ राइटिंग है। तो 10 साल तक 1660 से 69 तक उन्होंने लिखा, और it is a very important documentation about restoration period. In which play of Dryden do we find the characters of Antony and Cleopatra? The Siege of Rhodes, The Conquest of Granada, All for Love, The Rehearsal. भाई देखो ड्राइडन का जो ये वर्क है ऑल फॉर लव, इसमें एंटनी एंड क्लियोपेट्रा कैरेक्टर्स हैं। ये मॉडल्ड है विलियम शेक्सपियर के एंटनी एंड क्लियोपेट्रा में। ये एक हीरोइक ट्रेजेडी है, और heroic tragedy and comedy of manners ये जॉनरा ऐसे थे जो ये आए ही रेस्टोरेशन काल में थे। That is All for Love. John Dryden wrote a satire in heroic couplets allegorizing the political crisis of the last year of uh, Charles II. Name it. The Medal, Absalom and Achitophel, Astrea Redux, The Conquest of Granada. John Dryden basically एक सटायरिस्ट थे। उन्होंने हीरोइक कपलेट्स में एक वर्क जो लिखा है जिसमें चार्ल्स सेकंड के लास्ट के चार्ल्स सेकंड के लास्ट ईयर्स को बताया, that is Absalom and Achitophel. ये एक पॉलिटिकल जो है सटायर है, that's a political satire.
Samuel Butler's Hudibras is a, Samuel Butler की हुडीब्रास क्या है? ये एक बर्लेस्क है। बर्लेस्क का मतलब होता है एक बहुत ही जो मजाक के रूप में लिखी हुई जो पोयम होती है, एक बहुत ही जो है ल्यूडिक्रस वे में लिखी हुई पोयम होती है, उसको जो है बर्लेस्क कहा जाता है। तो मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताऊं। ये पोयम 1663, 1664 और 1678 में तीन बार ये पब्लिश हुई है पोयम। और basically it is an attack on Puritans. ये अटैक था किस पे? इट्स ये, ये it's an it, it was an attack on Puritans. ये प्यूरिटन्स पे एक अटैक था। फिर दोबारा से आपको बता रही हूँ, ये history of english literature के questions the path to victory books book के हैं और उसी में से मैं आप लोगों को बता रही हूँ। No man is an island, ये आइलैंड की स्पेलिंग एस नहीं था बीच में, and therefore never send to know for whom the bell tolls, it tolls for thee, where do we find these famous lines. तो ये लाइंस किसकी हैं? मिल्टन की हैं, डन की है, बटलर की है, ड्राइडन की है। तो भाई आपको एक बात बताऊं, आप इसमें for whom the bell tolls American writer ने इस अपने नॉवल का भी इसमें से लिया है, डन। ये डन के डिवोशंस हैं। देखो डन के डिवोशंस, डन के डिवोशंस जो हैं, devotions were divided into 23 parts. Devotions were divided into 23 parts और हर एक उसके सबसेक्शंस थे। सबसेक्शंस थे 3 subsections, meditation and expostulation and prayer. इनके तीन सबसेक्शंस हुआ करते थे, मेडिटेशंस, एक्सपोस्टुलेशंस एंड प्रेयर। ये डिवोशंस जो हैं इनको हमने मतलब डन ने इनको 23 पार्ट्स में डिवाइड करा था, हर एक उसके तीन सब पार्ट्स थे, मेडिटेशंस, एक्सपोस्टुलेशंस एंड प्रेयर। ठीक है जी। ये जो है ये सत्रहवें डिवोशन का ट्वेंटी, सत्रहवें डिवोशन का सत्र, सेवनटीन्थ मेडिटेशन है। ये सेवनटीन्थ जो है मेडिटेशन है जिसका नाम है no man is an island. ये सेवनटीन्थ मेडिटेशन है, meditation is the sub part, ये सेवनटीन्थ मेडिटेशन है। तो डन्स डिवोशन, तो इसमें मैंने एक्स्ट्रा भी आपको बताया कि डन के डिवोशन को 23 पार्ट्स में बांटा गया, हर पार्ट के तीन सब पार्ट्स हैं, मेडिटेशंस, एक्सपोस्टुलेशंस एंड प्रेयर। ये सेवनटीन्थ जो डिवोशन है उसका सेवनटीन्थ मेडिटेशन है।
Meditation 17th. Who called Donne and his followers the metaphysical poets? Johnson, Milton, uh, J O N S N. भाई ऐसा है, मेटाफिजिकल पोएट्स एक ग्रुप ऑफ पोएट्स थे जिनमें जो जॉन डन थे वो उनके लीडर कहे जाते हैं। बेसिकली ये जो मेटाफिजिकल पोएट्स थे, they use to talk about, uh, things other than physical, and they, जो उनका मेजर पॉइंट था, एक तो उनकी पेडेंटिक लैंग्वेज और एक उनके यूज ऑफ कंसीट्स। कंसीट का यूसेज जो उनका जो है वो उनको दु-, दुनिया जहाँ से अलग बनाता था। तो डन और उनके फॉलोअर्स को जो मेटाफिजिकल पोएट्स कहा है वो डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने कहा था। That was doctor Samuel Johnson. The Pilgrim's Progress by John Bunyan is a Pilgrim's Progress, जिसमें अगर आप पिलग्रिम्स प्रोग्रेस एक रिलीजियस एलिगरी है। एलिगरी का मतलब होता है कि जिसमें एक अंडरनीथ मीनिंग डिफरेंट होता है, तो ये एक रिलीजियस एलिगरी है। पिलग्रिम्स प्रोग्रेस के वैनिटी फेयर से विलियम मेकपीस ठाकरे का नॉवल है that is vanity fair. तो ये पिलग्रिम्स प्रोग्रेस एक रिलीजियस एलिगरी है जिसका जो प्रोटैगनिस्ट है वो क्रिश्चियन है। Which poet laureate was called Bays after his laureate crown of, uh, bay leaves? Dryden को कहा जाता है, उनको ड्राइडन को that's base कहा जाता है उनको। और उन्होंने उनका जो मजाक उड़ाया गया था ये उनको जो है शेडवेल ने, शेडवेल ने उनके कंटेम्प्रेरी थे, Shadwell attacked, Shadwell attacked Dryden in medal, in the medal of John Bays, in the medal, in medal of John Bays, in the medal of John Bays. ठीक है जी, तो शेडवेल ने इनको अटैक भी किया था ड्राइडन को in the medal of John Bays में। Who said that Donne affects metaphysics in love poems? देखो मेटाफिजिकल जो टर्म थी वो डॉक्टर जॉनसन ने यूज की थी, लेकिन डन अफेक्ट्स मेटाफिजिक्स ये जो यूज किया था ये ड्राइडन ने कहा था। It was, this was, this particular statement was given by Dryden, ये ड्राइडन का था। Christ Victory was written by, दो फ्लेचर हैं उन्हीं में से एक ने लिखी है, and that is Giles Fletcher. Christ Victory was written by Giles Fletcher. An Horatian Ode upon Cromwell's return from Ireland was written by Andrew Marvell, John Milton, Richard Lovelace, Sir Walter Raleigh. Horatian Ode upon Cromwell's return from Ireland लिखा था एंड्रयू मार्वेल के द्वारा लिखा गया था। It was a work by Andrew Marvell. <clears throat> Andrew Marvell वो व्यक्ति थे जो जिन्होंने हेल्प करी थी मिल्टन को, जब मिल्टन जो है वो ब्लाइंड हो गए थे तो उनको लिखने में मदद जो है उन्होंने की थी। Even when Milton was arrested तो it was he who helped him come out of prison. Marvell was discovered in the nineteen century by Arnold, Browning, Tennyson, John Ruskin. Actually क्या है जी, नन ऑफ these है, इसका आंसर होना चाहिए नन ऑफ these, क्योंकि इनमें से किसी ने डिस्कवर नहीं किया था। तो मैं आपको बताती हूँ, एंड्रयू मार्वेल जो है, बेसिकली एंड्रयू मार्वेल का नाम आगे आके जाके जब सेवनटीन सेंचुरी के बाद it was faded, later on he was known for his satires. मगर नाइनटीन सेंचुरी में चार्ल्स लैम्ब थे वो जिन्होंने इनकी पोएम्स को जो है सबके सामने लाया और उनको दोबारा से जो है वो फेमस जो है वो किया। तो चार्ल्स लैम्ब की मदद से आया। चार्ल्स लैम्ब ने, चार्ल्स लैम्ब उनकी जो लिरिक पोएम्स थी, ये एंड्रयू मार्वेल की जो लिरिक पोएम्स थी उनको चार्ल्स लैम्ब ने डिस्कवर किया और उनको जो है वो उन्होंने रिकमेंड करा। That was recommended by Charles Lamb. तो ये जो है यहाँ ये गलत है, इसका आंसर होएगा Charles Lamb. That was Charles Lamb. The history of the world was written by, history of the world आप देख रहे हैं सत्रहवीं सेंचुरी की है, the history of the मतलब पब्लिश हुई है, तो हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड जो आई थी that was by Sir Walter Raleigh, the history of the world. Which play of Jonson did Shakespeare act in? आप जानते हैं कि बेन जॉनसन जो जाने जाते हैं कॉमेडी ऑफ ह्यूमर के लिए, father of comedy of humour कहा जाता है, उनके प्ले में जो है काम करा है शेक्सपियर ने, तो उन्होंने काम किया है every man in his humour में, उन्होंने काम किया है every man in his humour में। ठीक है जी, अब ये थे हमारे हिस्ट्री के क्वेश्चंस। अब चलिए अब स्टार्ट करते हैं। ये हमारे जो है ट्रांसफॉर्मेशन आपको इसमें देखनी है, ये थोड़े से आपके ग्रामर के क्वेश्चन है, तो मैं थोड़ा सा इधर को हो जाती हूँ और आप जरा क्वेश्चंस देखिए और जवाब दीजिए। एक्चुअली क्या है कि आप यहाँ पे ये आपको इसका करेक्ट ट्रांसफॉर्मेशन देखना है। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है कि आप इसमें सेंटेंस को चेंज करते हैं मगर उसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। तो इसमें she is too proud to listen to you, to को सो से या दैट से करते हैं, तो आप यहाँ देखिए she is so proud that she won't listen to you. यहाँ पर चूंकि आपका सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट में है तो इसीलिए उसके आगे उसका जो कहा जा रहा है कि वो दैट से उसका रिजल्ट बताया जा रहा है, and obviously that will come in future, तो इसीलिए आएगा she is so proud that she won't listen to you. तो आंसर इज डी।
He ran so slowly that he couldn't catch the train. आप ध्यान से देखिएगा, सो को टू से करेंगे तो टू वाले दो हैं, जरा नीचे देख लीजिए। He ran too slowly to catch the train, he ran too slow to catch the train. अब इसमें क्या आना चाहिए? ही रैन के बाद स्लो जो होता है वो एडजेक्टिव है, तो वर्ब को जो मॉडिफाई करता है वो एडवर्ब करता है, तो इसीलिए यहाँ पे स्लो और स्लोली में फर्क ये है भाई। देखिए सी वाले में he ran how slowly, that's an adverb. He ran how slow, slow कहता he is slow, तो slow is an adjective and जब एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ देते हैं तो वो एडवर्ब हो जाता है। तो इसका आंसर है C, he ran too slowly to catch the train, that is C. Question number 3, I like him because he is a good person. I like him because he is a good person. आप जरा नीचे देख लीजिए, he is a good person, I like him, he is a good person for which I like him, he is a good person as I like him, he is a good person for which. Actually क्या है इसमें, वैसे तो इसमें तो कोई सा भी वो मुझे, लेकिन यहाँ he is a good person for which I like him, तो इसका आंसर होगा बी। बाकी यही सही लग रहा है। In spite of working hard he failed. अब आप अगर इस क्वेश्चन को देखो तो ये क्वेश्चन जो है वो सिंपल सेंटेंस है। अब आपको इसमें जो देखना है, आप खुद देखो कि इसमें जो है आपका कौन सा सेंटेंस है, सिंपल सेंटेंस है तो ये कंपाउंड में बदल रहे हैं या इसको जो है ये आपका कॉम्प्लेक्स हो रहा है। आप ये देखिए, he in spite of working hard, ये आपका जो है वो बता रहा है, कंट्रास्ट बता रहा है। He worked hard but he failed, तो कंट्रास्ट बताने वाला ए है, तो इसका आंसर होगा A, that is A. Unless you work hard you cannot pass, you cannot pass unless you work hard. अगर मेहनत नहीं करोगे तो पास नहीं होगे, तो इसको आपको बनाना है। आ, आप यहाँ देखिए कि ये जो सेंटेंस है ये कॉम्प्लेक्स है। अब हमको कॉम्प्लेक्स में भले ही इसमें लिखा हुआ नहीं है मगर ट्रांसफॉर्मेशन करना है उसको सिंपल सेंटेंस में। तो आप यहाँ देखिए सिंपल सेंटेंस इसमें सी है, you can not pass, क्योंकि उसमें फाइनाइट वर्ब can not जो है कैन और वो आ रहा है, लेकिन विदाउट वर्किंग हार्ड, तो विदाउट एक प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद आपका जो है वो जेरेंड आ रहा है विदाउट वर्किंग हार्ड, तो you can not pass without working hard, तो ये सिंपल सेंटेंस में इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया गया है, तो आंसर is C.
As soon as the thief saw the policeman, he started to run fast. As soon as को नो सूनर से बनाते हैं। नो सूनर के साथ आप जो है वो डिड का भी यूज़ कर सकते हैं और हैड का भी यूज़ कर सकते हैं। पहले देखिए भैया क्या आना चाहिए। नो सूनर did दोनों में, दो में है, नो तीन में है नो सूनर, और नो सूनर के साथ को then आता है तो ये भी देखना पड़ता है। तो ये सी में वेन है और डी में then ही आ रहा है और ए में भी वेन है और no sooner did the thief see the policeman then he started to run fast, no sooner did the thief. अब दोनों में आपका बी और डी में अंतर ये है कि भाई ऊपर वाला देखते हैं, no sooner did the thief see, did के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और उसके साथ then भी लगा हुआ है तो ये सही है। लेकिन नीचे वाले में देखिए no sooner did the thief saw, did के साथ जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी है तो सॉ तो लगेगा नहीं, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा that will be B. तो आंसर है आपका B. No sooner did I walk out of the house than it began to rain. अब इसे एज सून एज से बनाना, एज सून एज अपने आप में कंजंक्शन है तो उसके बाद कोई और कंजंक्शन नहीं लगता, लेकिन यहाँ नो सूनर से नहीं है, हार्डली से बना हुआ है तो आप हार्डली से देखो भाई। Hardly did I walked out, पहले में क्या गड़बड़ हो गई, डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा दी, तो हटा दो इसको, ये गलत हो गया। Hardly had I walked out of the house, अब यहाँ हार्डली के साथ then लगा दिया, अब हार्डली और स्कार्सली के साथ वेन लगता है तो इसे भी हटा दो। Hardly had I walked out of the house, फिर then लगा दिया, ये भी गलत है। अब तो एक ही बचा है डी, वो भी देख लेते हैं। Hardly had I walked out of the house when it began to rain, तो भैया बिल्कुल सही है क्योंकि हार्डली और व्हेन का कॉम्बिनेशन बनाया है, हार्डली के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म भी लगाई है तो बिल्कुल सही है, तो answer is D. Hardly had the passenger boarded the bus when it punctured, तो इसमें आपको यहाँ पे स्कार्सली से कहा है, तो यहाँ जो है कि आपका स्कार्सली से बनाएंगे, दोनों एक ही चीज होती है वैसे, और दोनों में आपका जो है वो एक ही चीज आनी चाहिए, तो हार्डली और स्कार्सली के साथ वेन लगता है। तो आप ये देखिए स्कार्सली, स्कार्सली तो उसमें ऊपर वाले में ए में then है, फिर बी में T H E N then है, और scarcely had the passenger boarded the bus when it punctured, और डी भी गलत है, तो इसका हार्डली और स्कार्सली के बाद जो कंजंक्शन फॉलो करता है that is when, तो answer is C. Scarcely had the ship uh, berthed in uh, America when it uh, began to blow hard. No.
नो सूनर से अगर हम बनाते हैं तो नो सूनर देन आना चाहिए। No sooner did the ship then it began to blow hard, as soon as the ship berthed in America. As soon as के साथ तो देन लगता ही नहीं है क्योंकि खुद कंजंक्शन है। हार्डली हैड द शिप, ये भी गलत है, हार्डली के साथ व्हेन आता। स्कार्सली हैड द, ये भी गलत है। तो नो सूनर से बनाएंगे तो इसका आंसर है ए। नो सूनर को फॉलो कर रहा है देन, डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी आ रही है, कंजंक्शन भी सही लिया है, तो ये सही है। No sooner did she alight from the train than the guard whistled. तो अब इसमें किससे बनाया गया? स्कार्सली और व्हेन से बनाना चाहिए। Scarcely had she alighted from the train when the guard whistled. अब देखो इसमें किसमें है, आ, अब वैसे तो इसमें सी और डी दोनों ही ठीक हो रहे हैं, तो इसमें क्योंकि इसका, इसके साथ डिड भी लगा सकते हैं और हैड भी लगा सकते हैं, लेकिन इसमें होता है कि एक काम के बाद दूसरा काम होता है, तो इस हिसाब से इसमें हम सी जो है इसमें मानते हैं, दैट इज सी। अब चलिए, अब मैं आपको ये मेरे जो हैं यहाँ से शुरू हुए ये आपके पेडागॉजी के क्वेश्चंस हैं, और मैं अब आपको इसको पेडागॉजी के क्वेश्चंस जो है इसके बताना शुरू कर रही हूँ। तो भाई देखो, बाकी चीज़ें तो मैं ढंग से बता देती हूँ, ये भी कोशिश तो यही करूँगी कि ढंग से बताऊँ। पहले आप क्वेश्चंस देख लीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन है हमारा, According to Bloom's taxonomy, which among the following is a lower order thinking skill? Remembering, applying, evaluating या analyzing? तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए एंड जो आंसर है, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर इसका जो आंसर है, हम्म, ये अपने आप कैसे जो है वो हो रहा है, अपने आप बोर्ड जो है वो हो रहा है। द आंसर इज रिमेम्बरिंग, ठीक है, आंसर जो है वो इसका रिमेम्बरिंग है। अब मैं आपको थोड़ा सा जो है इनके बारे में, चीजें के बारे में बताना शुरू करती हूँ, फिर देखिए। बेंजामिन सैमुअल ब्लूम जो हैं was an American educational psychologist. जो ये बेंजामिन सैमुअल ब्लूम थे, ये एक अमेरिकन एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने who made contribution, जिन्होंने कंट्रीब्यूशन जो है दिए हैं classification of educational objectives and to the theory of mastery of learning.
जो ये एक मतलब ये जो बेंजामिन सैमुअल ब्लूम थे, ये एक अमेरिकी जो है एजुकेशनिस्ट थे और इन्होंने एक ऑब्जेक्टिव, मतलब इन्होंने एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स की क्लासिफिकेशन ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव करा और इन्होंने अपनी थ्योरी दी है ऑफ मास्टरी लर्निंग। जो ये blooms taxonomy जिसे हम कहते हैं, जिसका नाम है blooms taxonomy, blooms taxonomy जो क्रिएट की गई थी 1956 में क्रिएट की गई थी और किसके द्वारा? डॉक्टर बेंजामिन ब्लूम के द्वारा। इन्होंने तीन डोमेन्स को आइडेंटिफाई करा था, cognitive, affective and psychomotor. Cognitive, affective and psychomotor, ये तीन डोमेन्स जो हैं इन्होंने एनालाइज करे थे। अब हम अगर एक एक करके बात करें तो blooms taxonomy में क्या है? कॉग्निटिव का मतलब क्या होता है? Mental skills. अगर हम बात करें तो ये तीन जो blooms taxonomy है, तो हमारा ये ब्लूम, भाई देखिए blooms taxonomy, blooms taxonomy जो है that came in, इसको 1956 में सैमुअल ब्लूम के द्वारा किया गया था। ये जो तीन जो है इन्होंने तीन जो इन्होंने इनके उसमें रख लिया है, उसके जो कौन कौन से हैं, कॉग्निटिव जो स्किल्स है, कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर, ये तीन जो हैं वो इनके स्किल्स हैं। कॉग्निटिव का मतलब होता है मेंटल स्किल्स, अफेक्टिव का मतलब होता है that is related to emotions, भावनात्मक, एंड साइकोमोटर का मतलब होता है मैनुअल और physical skills. Cognitive, mental skills, affective emotional, and that is manual. ये तीन जो है वो स्किल्स हैं, कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर। अब इसमें एक आपका जो डोमेन होता है, ये मेरी बेटी ने देखिए ये डॉल बना रखी है, इतनी प्यारी सी डॉल है, इसे हटाती नहीं हूँ, इसके आगे बढ़ जाती हूँ। देखिए blooms taxonomy में जो इन्होंने blooms taxonomy में अगर हम इसमें कॉग्निटिव डोमेन की बात करें तो सबसे पहले जो है वो नॉलेज है, फिर उसके बाद जो है वो कॉम्प्रिहेंशन है, छह हैं ये, application, analysis, synthesis and evaluation. तो नॉलेज जिसे रिमेम्बरिंग भी कहा जाता है, ये छह जो हैं इनमें one two three four five and six, ये छह जो हैं इन्होंने इसमें ये पॉइंट्स बताए हैं छह। ये कॉग्निटिव डोमेन के हैं, knowledge, comprehension, application, analysis, synthesis, evaluation. सबसे जो लोअर जो स्किल है, लोअर जो चीज है वो है नॉलेज। नॉलेज को अगर हम बांटते हैं तो नॉलेज के लिए हम जो यूज करते हैं वो रिमेम्बरिंग यूज करते हैं।
नॉलेज के लिए टर्म यूज करी हमने रिमेम्बरिंग। रिमेम्बरिंग का मतलब क्या हुआ, जो ये कॉग्निटिव इसके बारे में बता रही हूँ। रिमेम्बरिंग का मतलब है रिकॉग्नाइजिंग और रिमेम्बरिंग फैक्ट्स, टर्म्स, याद रखना, तथ्यों को याद रखना। यानी कि सबसे पहली चीज क्या है, तथ्यों को याद रखना। भाई सबसे बड़ी चीज यही है, तथ्यों को याद रखना, रिमेम्बरिंग। उसके बाद आपका है अंडरस्टैंडिंग, मतलब कॉम्प्रिहेंशन या अंडरस्टैंडिंग। कॉम्प्रिहेंशन को ही अंडरस्टैंडिंग कहा जाएगा। तो अंडरस्टैंडिंग का मतलब क्या है कि जो आप याद रख रहे हैं तथ्यों को, उनको जो है उनको समझना, उनको कॉम्प्रिहेंशन मतलब होता है टू अंडरस्टैंड। तो जो आप तथ्य को आप पढ़ रहे हैं उन तथ्यों को समझना, that is comprehension. जो तीसरा पॉइंट है एप्लीकेशन। भाई एप्लीकेशन का मतलब ये होता है कि जो आपने नॉलेज अक्वायर करी है, जो आपने नॉलेज को समझा है, उस नॉलेज को आपको यूज करना और उस नॉलेज को न्यू सिचुएशंस में लगाना। तो एप्लीकेशन का मतलब होता है उस नॉलेज को नई सिचुएशन। भाई सबसे छोटी जो यूनिट है कॉग्निटिव, उसमें जो आपका कॉग्निटिव डोमेन है उसमें नॉलेज, नॉलेज में आता है remembering, when you remember some facts, बस याद करना। लेकिन उसके बाद दूसरा जो स्टेज आता है उस जो whatever facts you have learned just understand them. अब जो आपने फैक्ट्स याद करे उनको प्रैक्टिकल नॉलेज को किस, उस नॉलेज को नई सिचुएशन में किस तरीके से लगाना। और उसके बाद जो नेक्स्ट है वो आपका है फोर्थ है, that is analysis. Analysis का मतलब होता है analysing involves breaking information into component parts. Information को breaking information into component parts, यानी कि इंफॉर्मेशन uh, को कंपोनेंट पार्ट्स में तोड़ना। फिर सिंथेसिस है। सिंथेसिस का मतलब ये होता है कि uh, छोटे छोटे पार्ट्स को एक साथ मिलाकर उन्हें पूरा एक बनाना। सिंथेसिस मतलब जोड़ना होता है, छोटी छोटी जो नॉलेज आपने वो सीखी उसको मिलाकर एक बनाना। सबसे जो ऊपर का पॉइंट है that is evaluation. Evaluation का मतलब होता है कि जजमेंट, मतलब making judgments, making judgments about information, उस उस नॉलेज के बारे में जजमेंट जो है बनाना। तो भाई सबसे जो कॉग्निटिव डोमेन है आपका, उस कॉग्निटिव डोमेन में आप यहाँ पे देखते हैं नॉलेज, यानी कि सबसे छोटा जो लेवल है नॉलेज है। नॉलेज का मतलब है व्हाटएवर, मतलब आप कोई भी चीज सीख रहे हैं। कॉम्प्रिहेंशन उस चीज को सीख के उसको समझ रहे हैं। एप्लीकेशन उस जो आपने सीखा उसे नई जगह, नई उस, उस नॉलेज को नई सिचुएशन में यूज कर रहे हैं। उसके बाद एनालिसिस है, उस चीज को उस, उसको कंपोनेंट्स में बांट रहे हैं। सिंथेसिस छोटे छोटे जो आपने ग्रहण करा है उससे एक बड़ा जो है वो होल बना रहे हैं। और evaluation whatever you have learn, passing judgement over it.
उसको क्या कहते हैं? इवैल्यूएशन। तो ये blooms taxonomy है। अब उसके बाद यहाँ पर मैं आपको यहाँ पे ये बताऊं, 2001 में इसका एक रिवाइज्ड वर्जन जो है वो आया था। 2001 में जो इसका रिवाइज्ड लेवल्स आए थे, रिवाइज्ड एडिशन जो आया था वो ये है। देखो ये इस तरीके से है, remember, understand, remember, understand, apply, analyse, evaluate and create. ये blooms taxonomy का 2001 का रिवाइज्ड वो है भाई। ये जो आया था blooms taxonomy का, जो कॉग्निटिव डोमेन के बारे में आपको मैं बता रही हूँ, कॉग्निटिव डोमेन में ये छह थे, knowledge, comprehension, application, analysis, synthesis, evaluation. 2001 में जो revised edition of Bloom's taxonomy आया, रिमेंबर याद करो, अंडरस्टैंड समझो, उसको नई जगह पर लगाओ, एनालाइज करो, उसके बाद उसे इवेलुएट करो, और लास्ट है उसका सिंथेसिस की जगह पे इन प्लेस ऑफ क्रिएट करो। तो ये लास्ट था क्रिएट करो। तो ये मैंने थोड़ा सा आप लोगों को बताने की कोशिश करी है। तो अब मैं इसके हिसाब से क्वेश्चंस जो है समझ बताती हूँ। देखिए, तो सबसे पहले था according to Bloom's taxonomy which among the following is a lower order thinking skill. तो हम अभी हमने blooms taxonomy को देखा, तो सबसे नीचे का जो वो स्केल है that is knowledge या रिमेम्बरिंग है। तो ये है आपका that is, भाई देखो, remembering, understanding, remembering, understanding, applying, analysing and synthesis and evaluation. तो यहाँ पर जो सबसे जो पॉइंट है that is remembering. Now let's move to next question. In Bloom's hierarchy, skills are associated with uh, cognitive, mental skills, psychomotor, आपके uh, manual skills and affective is emotional skills. तो all of the above. ये जो हैं तीनों हैं आपके, तो that is all of the above. Which of the following represent the domain evaluation in Bloom's taxonomy? Creating a graph or chart using the data, uh, judging the local consistency of a solution, evaluating the pertinence of the data provided, formulating a new way for categorizing object, A and B, B and C, C and D, D and A. By evaluation का मतलब क्या होता है? To pass the judgment. जो कुछ भी आपने सीखा है, to pass the judgment, uh, it, it, it involves presenting and defending opinions by making judgment about info, uh, information, the, uh, the validity of ideas and the quality of work. So by judging the logical consistency and evaluating the pertinence of the data. तो ये है आपका B and C.
A student writes a well organized theme. This belongs to application, analysis, evaluation, synthesis. अगर आपने जैसे मैंने अभी आपको बताया, जो मैंने आपको बताने की कोशिश करी है, तो आप जरा यहाँ पे ये देखिए, uh, a student writes a well organized theme. This belongs to, well organized से ले लिया। आप ऑर्गेनाइज करने का मतलब होता है कंपोनेंट, छोटे छोटे कंपोनेंट्स को मिलाकर एक होल बनाना। वो किस में बनाते हैं? वेल ऑर्गेनाइज, यानी कि छोटे छोटे जो चीजें आपने सीखी और उसे एक साथ जोड़ दिया तो वो क्या होता है? वेल ऑर्गेनाइज्ड है, तो that is synthesis, that is synthesis. The ability to use learned material in a new situation by the child making use of his previous knowledge. भाई सबसे पहले हमारा नॉलेज था, रिमेम्बरिंग था, रिमेम्बरिंग के बाद कॉम्प्रिहेंशन था, कॉम्प्रिहेंशन के बाद हमारा अप्लाइंग था। यानी कि जब हम कोई चीज़ सीखते हैं तो उसकी हमने पहले फैक्ट्स को याद करा, उनको समझा और फिर उस जो नॉलेज है उसको नई सिचुएशन में अप्लाई करा, तो वो क्या होता है? That is application. तो and that is application, that is application. When the student use the concept in new situation he has reached in, same question था अभी, ये भी यही चीज था और अभी ये वाला भी। मैं जब स्टूडेंट जो है कॉन्सेप्ट को नई सिचुएशन में यूज करता है, सेम वही क्वेश्चन ऐसे ही था। जब स्टूडेंट जो सीखा है उसको नई सिचुएशन में यूज करता है तो उसे क्या कहते हैं? Applying level, and that is applying level. According to Bloom's taxonomy remembering is a factor of, of dash objective. याद करना किससे संबंधित है? According to blooms taxonomy, ये अपने आप आज बोर्ड मेरे को समझ में नहीं आ रहा, ये अपने आप आगे आगे क्यों बढ़ रहा है? According to Bloom's taxonomy remembering is a factor of dash. भाई अभी तक आपको मैंने बताया कॉग्निटिव मेंटल स्किल्स, तो रिमेम्बरिंग जो है वो कॉग्निटिव मेंटल स्किल्स से संबंधित है। The keywords defines, knows, labels and list belong to which category? Remembering, understanding, applying या evaluating. पहले आप क्वेश्चंस को वो समझिए कि क्या वो है। Define, knows, labels and list, ये जो वर्ब्स हैं, वर्ड्स हैं, defines, knows, labels, list belong to which category? Remembering, understanding, applying, evaluating. Applying और evaluating है नहीं, समझने के सेंस में, तो that is remembering.
एक मिनट एक मिनट, हाँ सही है, 296 का ही है तो। हाँ जी, तो ये था remembering. Now next one is of the given set which one is the highest level of cognitive ability. अगर आप यहाँ देखेंगे हाईएस्ट लेवल है इवैल्यूएशन। भाई blooms taxonomy के हिसाब से भाई आप पहले सीखेंगे, उसको लग, समझेंगे, उसको लगाएंगे, उसको कंपोनेंट्स में बांटेंगे, फिर उसको सिंथेसाइज करेंगे, और लास्ट क्या होगा कि आप उसको जज करेंगे। जो आपने whatever knowledge you have got उस पर जो है आप जजमेंट जो है अपना देंगे, तो वो चीज़ उसको आ, उस उस चीज़ को क्या कहा जाता है, दैट इज़ कॉल्ड इवैल्यूएशन। तो सबसे छोटा जो आ, सबसे आ, जो लोएस्ट लेवल पे लोअर लेवल स्किल है दैट इज़ रिमेम्बरिंग, और सबसे जो हाईएस्ट लेवल स्किल है दैट इज इवैल्यूएशन। तो answer is evaluation, evaluating. Bloom's lesson plan is based on, Bloom के जो लेसन प्लान आए थे वो आधारित हैं ऑब्जेक्टिव्स पे एंड मास्टरी ऑफ लर्निंग। तो वो आधारित है किस पे, ऑब्जेक्टिव्स पर आधारित है। तो यहाँ तक थे। आज मैंने जो है blooms taxonomy के बारे में बताया, history of english literature के बारे में बताया, और बाकी सारी चीज़ें तो आप लोग मुझसे पढ़ते ही रहते हैं। थोड़ा बहुत कहीं ऊपर नीचे हो गया हो भाई पेडागॉजी में तो उसके लिए चला लेना काम, और कोशिश करिए मैंने बस, क्योंकि ये कोशिश भी इसलिए करिए कि स्टूडेंट्स को जो है एक ही प्लेटफॉर्म पे चीज़ें मिल जाएं। भाई अपनी जब वेन एवर आई कम तो मैं, और अगर कोई नई चीज़ करवाती हूँ तो उसको पढ़कर रिसर्च करके तो आती हूँ, मगर होता यह है कि when something is new for you तो आपको उस पर ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। ये मुझे भी महसूस हो रहा है, तो मैं लेकिन फिर भी I am trying my level best to give you the best material of all. तो चलिए बस आज की कथा यही समाप्त करती हूँ, और आप मिलेंगे आपसे कल। और कल जो है नवरात्र भी प्रारंभ हो रहे हैं, तो आप सभी को मेरी तरफ से अभी शुभकामनाएं उसके लिए। हो सकता है कल आ भी जाऊँ, हो सकता है ना भी आऊँ, बस जैसा भी है, तो मिलेंगे। That's all for today.